बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. आज हमारा जनरल मैथमेटिक्स का लेक्चर नंबर सेवनटीन है। हम रिव्यू करेंगे functions को, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा रिव्यू टॉपिक function का, ठीक है। function में क्या है, function किसे कहते हैं? Function is a well defined relationship from a set A to a set B, ठीक है। ये डेफिनेशन है, इससे आपको समझ नहीं आएगी, पेपर में डेफिनेशन आती भी नहीं है, बस आपके लिए एक मुख्तसर सी डेफिनेशन है, इसको याद कर लें, ठीक है। function कैसे होते हैं, वन टू वन होते हैं या many to one. One to one कैसे होंगे, अगर एक आपके पास इनपुट आउटपुट इनपुट है तो उसका आउटपुट भी वन ही हो, जैसे वन और वन का आएगा, टू और टू का एक single one to one, one to one है, ठीक है। मैनी टू वन क्या होगा कि एक तीन, तीन आउटपुट हो लेकिन इनपुट हो लेकिन आउटपुट उसका एक ही आए। सॉरी इग्नोर करें इस लकीरों को, ये मेरे बेटे ने की है, ठीक है। तो आप इसको देखें, अगर इस तरह है कोई function ज़ीरो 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 तो इसका एक आउटपुट भी एक ही आए। अब फॉर एग्जांपल आउटपुट वन आता है या ज़ीरो ही आता है या जो भी आता है, एग्जांपल तीनों का एक ही रिजल्ट आए तो वो आउटपुट एक ही आना चाहिए। अगर इनपुट ज़्यादा है तो फिर भी आउटपुट एक आए, ठीक है। ऐसे तो पेपर में नहीं आता, लेकिन एक कॉन्सेप्ट के लिए कि अगर आपको मिल जाए कि function कैसे होते हैं, कब function होंगे, मैनी टू मैनी तो वो नहीं हो सकता, वो मैनी टू वन ऑप्शन इस तरह आ सकते हैं ना, तो आपने मैनी टू वन ही करना है, ठीक है। ऑपरेशन हम देखते हैं, function में ऑपरेशन कैसे होते हैं। एडिशन होती है, सब्ट्रैक्शन होती है, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। जैसे कि हम सेट्स में भी करके आए हैं, फिर जो आगे मैट्रिसेस है उसमें भी एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन ये होती है, ऑपरेशन होते हैं। तो एडिशन कैसी होगी, दो function होंगे, एक्स बीच में प्लस लगाएंगे, दूसरा function, दोनों को ऐड कर लेंगे। अगर कांस्टेंट वैल्यू होंगी तो कांस्टेंट को एक साथ ऐड करेंगे, अगर एक्स वाई की होंगी तो एक्स वाई को एक साथ करेंगे और ऐड करेंगे, सिंपल सा। इसी तरह ऑपोजिट सब्ट्रैक्शन भी वैसे ही होगी जैसे एडिशन होगी, लेकिन साइन क्या होगा, सब्ट्रैक्शन का होगा। मल्टीप्लिकेशन में क्या होगा, एक सेट होगा, मतलब सॉरी सेट एक function होगा दूसरा function होगा, तो आपने पहले एक function के अगर ऐसे है थ्री प्लस वाई है इस तरह ना, और फॉर एग्जांपल एग्जांपल दे रही हूँ, ठीक है, थ्री प्लस टू वाई है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, पहले इस थ्री को इस पूरे के साथ करना है, फिर वाई को इस पूरे के साथ करना है, ठीक है। इस तरह मल्टीप्लिकेशन होगी। पूरी वीडियो मेरे पिछले लेक्चर में जो है अवेलेबल है, बाकी जो हमने पढ़ा है तो आप डिटेल उसमें जाके देखें, यहाँ पर लेंथी हो जाएगा, इसलिए मैं जो है आपको एक रिव्यू से दे रही हूँ कि एडिशन कैसे करनी है, सब्ट्रैक्शन एग्जांपल नहीं कर पाई भी। एग्जांपल के लिए एक दफ़ा आप वीडियो जो है पिछले लेक्चर जो है वो गो थ्रू कर लेना कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए कि एडिशन नज़रों से गुजरा होता है तो आपके लिए इतनी मुश्किल नहीं होगी। लेकिन ऐसा नहीं करना कि बिल्कुल देखे बगैर ही आप इग्नोर कर दें कि बस ऐसे एडिशन होती है। एक, एक आध एग्जाम्पल चेक कर लेना। अगर आपके पास टाइम नहीं है वीडियो देखने का तो जल्दी से आप जाके गूगल पर लिख लें कि एडिशन ऑफ function, तो दो एडिशन की एग्जांपल आ जाएगी या सब्ट्रैक्शन की शॉर्ट टाइम में। इस तरह नहीं तो मैं एक वीडियो लास्ट में बनाऊंगी सारे लेक्चर्स का रिव्यू, तो उसमें आप देख लेना, ठीक है।
नेक्स्ट आता है मल्टी डिवीजन। डिवीजन वैसे ही होगा, एक फंक्शन डिवाइड बाय दूसरा फंक्शन, ठीक है। अब हम आते हैं कॉम्पोजिट फंक्शन की तरफ, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट भी लिख देती हूँ, ये पेपर में लाजमी आता है। कॉम्पोजिट फंक्शन क्या होते हैं, कॉम्पोजिट को कहते हैं एफ ऑफ जी, ठीक है, ये जीरो का मतलब है ना ऑफ, इज इक्वल टू या जी ऑफ एक्स हो सकता है, दोनों का आंसर इक्वल क्या होगा, एक्स का आएगा। एक सेट है एक्स, सही है, एक फंक्शन है एक्स, तो हमने दोनों को करके देखते हैं, एग्जाम्पल देखते हैं और देखते हैं कि एफ ऑफ जी कैसे करेंगे। F of g of x ऐसे लिख सकते हैं, F of g of x, यही बात हो गई ना, तो हमने इस तरह करके फिर खोलना है, ठीक है। अच्छा, एक फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, उसका ये है थ्री एक्स प्लस टू, और जी ऑफ एक्स है उसका है एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो हम एफ ऑफ जी कैसे करेंगे, is equal to f of g of x, वैसे ही जो मैंने ऊपर बताया वैसे लिखेंगे। और फिर हमने क्या करना है, एफ जी ऑफ एक्स हमारे पास क्या है, जी ऑफ एक्स हमारे पास एक्स स्क्वायर है, तो हमने जी ऑफ एक्स की जगह जी ऑफ एक्स का जो फंक्शन है वो डालना है, ठीक है। अब हमने क्या करना है, एफ ऑफ एक्स आ गया ना, तो एफ ऑफ एक्स हमारे पास क्या है, थ्री एक्स प्लस टू है, तो थ्री लगाएंगे, एक्स स्क्वायर इसलिए लगाया कि एक्स हमारे पास ऊपर स्क्वायर में है, तो इसलिए हमने यहाँ पर एक्स स्क्वायर स्क्वायर लगा लिया, प्लस टू ऐसे का वैसे ही आ जाएगा, ठीक है। दूसरा देखिए, अगर हमने जी ऑफ एक्स करना हो, यहाँ पे तो हमने एफ ऑफ जी किया है, तो जी ऑफ एक्स करना हो तो हम क्या करेंगे, g of f of x लिखेंगे, एफ ऑफ एक्स अंदर। अब एफ ऑफ एक्स हमारे पास क्या है, एफ ऑफ एक्स हमारे पास थ्री एक्स प्लस टू है, तो वो हमने अंदर डाला। अब हमारे पास जी ऑफ एक्स आ गया, ये एक्स की वैल्यू है ना एफ ऑफ एक्स की, तो जी ऑफ एक्स हमारे पास क्या होगा, एक्स का स्क्वायर है ना, तो हमने उस पूरे फंक्शन के ऊपर क्या कर देना है, स्क्वायर कर देना है, ठीक है। ये तो जी ऑफ एक्स होता है ना, ऐसे है ना जी ऑफ एक्स, तो ये एक्स है तो एक्स के ऊपर यहाँ क्या है हमारे पास स्क्वायर, तो हमने पूरे के ऊपर स्क्वायर डाल दिया, ठीक है। नेक्स्ट हम आते हैं inverse of function. Inverse of function क्या है कि एफ के ऊपर इनवर्स माइनस वन को इनवर्स कहते हैं एक्स। अब इसका इनवर्स क्या ले, कैसे लेना है, थ्री स्टेप्स, ये मेन थ्री स्टेप्स है, आपने ये याद कर लेने हैं, इस स्टेप को फॉलो करना है। जब भी इनवर्स आए आपने ये तीन काम करने हैं। पहले क्या करना है, रीराइट करना है x of f of x को वाई की जगह, जो भी हमारे पास एफ ऑफ एक्स होगा ना हमने उसकी जगह वाई लगा देना। फिर हमने क्या करना है, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पर हमने वाई लगा देना और वाई की जगह पर एक्स लगा देना, स्वैप कर देना। और लास्ट में क्या करेंगे, हम वाई को सॉल्व करेंगे, जैसे मतलब वाई इज इक्वल टू जो भी रिजल्ट आता है उधर दूसरी साइड पे होगा, ठीक है। एग्जाम्पल करते हैं तो आपको समझ आ जाएगी। हमारे पास है f of x is equal to five x plus three, ठीक है। अब हमने क्या किया, पहला स्टेप है एफ ऑफ एक्स को हमने वाई के इक्वल किया, तो यहाँ पर एफ ऑफ एक्स की जगह क्या लगा दिया, वाई लगा दिया। ये फंक्शन एज इट इज़ लिख लिया, f of x five x plus three वैसे का वैसे। अब दूसरा स्टेप हमारे पास है कि हमने एक्स और वाई को स्वैप करना है, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वाई लगाना है, जहाँ जहाँ वाई है वहाँ एक्स लगाना है। तो ऊपर देखिए यहाँ पर वाई है तो हमने यहाँ एक्स लगा दिया, यहाँ पर एक्स है तो हमने यहाँ पर वाई लगा दिया, स्वैप कर दिया। अब हमने वाई को सॉल्व करना है ना, सॉल्व फॉर वाई, तो हमने सॉल्व करना है वाई, तो उसके पास जितनी एक्स्ट्रा चीज़ें हैं उसको दूसरी साइड पे भेज देंगे। पहले तो प्लस थ्री एक्स्ट्रा है तो उधर जाएगा तो माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है, minus three x minus three is equal to five y. अब हमारे पास फाइव एक्स्ट्रा है तो फाइव को दूसरी साइड पे भेजेंगे, तो three minus x minus five divide by sorry x minus three divide by five, उधर फाइव इधर आ गया, तो एफ और x minus three divide by five किसकी वैल्यू आ गई, वाई की। तो वाई क्या था, इनवर्स फाइंड कर रहे थे ना, तो हमने वाई की जगह क्या लगा दिया, inverse, f of f inverse is equal to x minus three divide by five, ये हमारे पास इसका सोल्यूशन आता है, ठीक है।
इसके बाद हमारे पास आते हैं क्वाड्रेटिक functions, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट पार्ट है फंक्शन का। अच्छा, हमारे पास क्वाड्रेटिक किस तरह होते हैं, पहले हमारे पास हाईएस्ट पावर होती है टू, फिर उसके बाद सिर्फ एक्स आता है और उसके बाद कांस्टेंट आता है, ए लिख लें, बी लिख लें, C is equal to zero, जो भी आप डालते हैं ए बी या सी, ठीक है। या फिर आपकी हाईएस्ट पावर थ्री होगी, फिर टू होगी, फिर वन होगी, इस तरह पावर जाएगी, ठीक है। अब एग्जाम्पल देखें तो क्वेश्चन इस तरह दिया कि a x of square plus b x plus c, पहले स्क्वायर की वैल्यू, फिर वन, फिर उसके बाद कांस्टेंट आ गया। एग्जाम्पल में आप क्वेश्चन को देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि ये क्वाड्रेटिक फंक्शन है। इस, इसके जो ये क्वेश्चन है ना उसमें पावर हाईएस्ट टू होगी, फिर वन और फिर कांस्टेंट होगा। अब हमारे पास क्या है, x square minus six x plus four is equal to minus one. Minus इस साइड पे लगता है, यहाँ पर मुझसे जगह रह गई थी इसलिए मैंने बाद में माइनस डाल दिया, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि वन पहले इधर है ना तो इसको उधर करेंगे। यहाँ पर क्वेश्चन में देखें इक्वल किसी दूसरी साइड पे जीरो है ना, तो हम पहले दूसरी साइड को जीरो बनाने के लिए क्या करेंगे, या माइनस वन है तो उधर जाएगा तो प्लस वन हो जाएगा। उसके बाद हमने क्या किया, x square minus six x, ये दोनों सेम है तो इनको ऐड कर लिया तो फाइव आ गया। अब इसको हमने क्या किया, फैक्टराइज किया, सिक्स को खोला। अब यहाँ दो पार्ट में खोलेंगे हम, फाइव आ जाए, दो ऐस, ऐसे दो नंबर मल्टीप्लाई करें कि फाइव आ जाए और प्लस माइनस करें तो सिक्स, तो फाइव वन ज़र फाइव आता है और five multiply one is equal to five आता है तो फाइव आ गया। और इन दोनों का ऐड करें तो हमारे पास तब भी क्या आता है, सिक्स आता है। तो हमें ये सिक्स चाहिए और फाइव चाहिए ना, तो इन दोनों को हमने कर दिया। तो अगर यहाँ पर माइनस है ना तो हम क्या लगाएंगे, माइनस दोनों के साथ। तो माइनस माइनस जब होगा तो वो आपस में ऐड ही हो जाता है ना, माइनस फाइव माइनस वन तो क्या होगा, माइनस सिक्स आ जाएगा। साइन का ख्याल रखना है कि अगर माइनस है तो हमने यहाँ पर माइनस हाईएस्ट के साथ लगाना होगा, लेकिन यहाँ पर अब हमने ऐड करना, अगर हम एक के साथ माइनस एक के साथ प्लस करेंगे तो फिर हमें माइनस करना पड़ेगा, इसलिए हमने दोनों के साथ माइनस लगाया कि माइनस फाइव और माइनस वन दोनों ऐड हो गए, हमारे पास माइनस सिक्स आ जाए, ठीक है। तो हमने एक ब्रैकेट में उसको कर दिया फैक्टराइज, माइनस फाइव आ गया, दूसरे में माइनस वन आ गया, इन दोनों को कॉमन ले लिया। तो हमारे पास यहाँ पर एक स्टेप मैंने छोड़ दिया, डायरेक्ट करा दिया क्योंकि फैक्टराइजेशन आसान है, हर दफ़ा हम करते हैं, तो इस वजह से हमने क्या कर दिया एक्स। अब यहाँ पर देखें तो यहाँ पर एक स्टेप है, सिक्स एक्स प्लस फाइव था ना, x square is equal to minus, sorry minus, तो हमने फैक्टराइज किया तो हमने लगा दिया minus five x minus one x, ठीक है। दोनों को ऐड किया तो वही आगे एक्स लगाना है दोनों के साथ प्लस फाइव। उसके बाद यहाँ पर एक्स कॉमन ले लिया तो हमारे पास एक्स माइनस फाइव रह गया, दूसरी साइड पे माइनस वन कॉमन ले लिया तो हमारे पास क्या आ गया एक्स माइनस फाइव, तो माइनस माइनस था ना इसलिए यहाँ माइनस आ गया। तो यहाँ पर क्या कर दिया एक्स माइनस फाइव एक ब्रैकेट और दूसरा एक्स, दूसरा एक्स माइनस वन, ठीक है, इसलिए ये वाला स्टेप यहाँ पर ही आया है, ठीक है। अब दोनों एक्स माइनस फाइव का मतलब है वो भी इक्वल टू जीरो है और एक्स माइनस वन का मतलब है वो भी जीरो है इक्वल के। तो यहाँ पर क्या हो गया x is equal to five और यहाँ पर हो गया x is equal to one, ठीक है। दो आंसर आ गए हमारे पास, दो वैल्यू एक्स की आ गई, तो ये सॉल्व हो गया। नेक्स्ट हम आते हैं हमारा इसके बाद एग्जांपल एक और आती है क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से, ठीक है। ये शॉर्ट को शॉर्टकट होता है किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। हमारे पास अगर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है x square minus six x plus eight, ठीक है, तो आपको देखने से ही पता चल रहा है ये क्वाड्रेटिक फंक्शन है, तो हम इसको डायरेक्ट फार्मूला लगा सकते हैं। फार्मूला याद करना ज़रूरी है, आपको एग्जाम एम सी क्यूज़ में भी पूछ सकते हैं फार्मूला, ठीक है। साइन याद रखने हैं क्योंकि इस तरह होता है, कभी यहाँ प्लस लगा देते हैं, कभी यहाँ माइनस की जगह प्लस लगा देते हैं, साइन चेंज कर देते हैं, तो वो हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि साइन क्या है। तो फार्मूला याद करना है, x is equal to minus b plus minus b square minus four a c divide by two a, ठीक है। अब हमारे पास जहाँ जहाँ ये क्या है, ए हमारे पास क्या है, कुछ नहीं है तो वन है, बी हमारे पास क्या है सिक्स, और सी हमारे पास क्या है एट। तो हमने ए बी सी लिख लिया। अब यहाँ जहाँ बी है वहाँ बी की वैल्यू, जहाँ जहाँ ए है वहाँ ए की वैल्यू, जहाँ जहाँ सी है वहाँ सी की वैल्यू। वैल्यू पुट करने के बाद सॉल्व करना है, माइनस माइनस प्लस हो गया तो सिक्स आ गया, प्लस माइनस वैसे का वैसे ही, सिक्स सिक्स है थर्टी सिक्स, तो दो साइन आपस में जब सिक्स है ना तो minus six into minus six होगा ना, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सिक्स सिक्स है थर्टी सिक्स, तो इधर साइन प्लस आ गया, ठीक है। माइनस फोर एट ज़ा फोर एट ज़ा थर्टी टू, तो थर्टी टू वन ज़ा थर्टी टू ही आ गया, डिवाइड बाई टू वन ज़ा टू, इन दोनों को माइनस किया तो फोर आ गया, डिवाइड बाई टू वैसे का वैसे, सिक्स भी वैसे का वैसे। अब फोर का अंडर रूट क्या है, मतलब फोर का स्क्वायर ले रहे हैं, तो ये इस तरह टू टू ज़ा फोर आता है ना, तो हमने इसको इस तरह करके ये अंडर रूट काट दिया, तो हमारे पास सिंपल टू आ गया, ठीक है। तो टू आया तो हमने क्या किया, अब ये टू जो है एक दफ़ा प्लस के साथ है ना, सिक्स प्लस टू है और एक दफ़ा माइनस के साथ, तो हमने अलग कर दिया दोनों को, इन दोनों को ऐड किया तो एट डिवाइड बाई टू आ गया, इन दोनों को ऐड की माइनस किया तो फोर डिवाइड बाई टू आ गया, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट आ गया, इसका आंसर फोर आ गया, और ये टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो इसका आंसर टू आ गया। जैसे पीछे वाले क्वेश्चन में जो हमने <coughs> फैक्टराइजेशन से किया था तो हमारे पास दो आंसर आई, एक्स की वैल्यू आई थी ना, तो यहाँ पर भी हमारे पास दो वैल्यू आती हैं, ठीक है। यहाँ पर ये हमारा बस मैंने इसमें जो है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको करवा दी हैं, आपने बाकी लेक्चर लेना है जिसमें एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन हो, तो आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर हमारा ये फंक्शन का रिव्यू ख़त्म होता है। अगर आपको डिटेल में पढ़ना है और एग्जांपल्स करनी है तो आप लोग जाके फंक्शंस के मेरे जो पार्ट हैं फोर, फोर पार्ट हैं I guess, three to four parts हैं, वो वॉच करें तो आपको अच्छे से समझ आ जाएगी मिड टर्म के लिए, ठीक है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।